तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को अगर देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर बेसिकली इस प्रॉब्लम को देखोगे तो ये कह रहे हैं कि एक लेंस है, चलो एक लेंस लेते हैं, इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करूं तो एक अपने पास लेंस है, चलो लेंस ले लेते हैं, और ये लेंस एक ऑब्जेक्ट, ये प्रिंसिपल एक्सिस है और ये अपना वॉल है, ठीक ना, दिस इज द वॉल, ठीक ना। चलो मैं यहाँ टू डी ही बना दिया और यहाँ एक मैं बल्ब रखा जिसका ऑब्जेक्ट यू वन पोजीशन फर्स्ट रहा होगा और इसका यहाँ पर इमेज बना है वो जिसकी मैग, मैग एरिया ए वन है, इमेज की एरिया ए वन है, ध्यान देना। दूसरी बार मैं बल्ब को आगे पीछे किया, this is the case first, मतलब मैंने बल्ब को मान लो यहाँ कर दिया, आप कहीं भी रह सकते हो, और ये यू टू है, ठीक है, लेकिन भी दोनों का सेम है, दोनों केस में भी सेम है, और यहाँ पर उसका जो इमेज है उसकी एरिया ए टू है। तो ये कहते हैं ये जो जो बल्ब रखा हुआ है, ये जो बल्ब जल रहा है, इस बल्ब का एरिया कितना होगा, ऑब्जेक्ट का एरिया कितना होगा, ये मुझे कैलकुलेशन में करनी है। तो अगर मैं इस ऑब्जेक्ट की एरिया निकालूंगी तो सब सबसे पहले निकालूंगा तो सबसे पहले प्यारे बच्चों तुम्हें कैलकुलेट करना पड़ेगा एरियल मैग्निफिकेशन क्या होता है, एरियल मैग्निफिकेशन। तो एरियल मैग्निफिकेशन का जो फार्मूला ये होता है, एरिया ऑफ एरिया ऑफ इमेज, ठीक है ना, और divided by area of object, ठीक है, बात समझ में आया। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ डायग्राम में देखो तो डायग्राम में यहाँ से तुम देखोगे, अगर यहाँ पे मैग्निफिकेशन मैं कैलकुलेट करूँ तो area of image divided by area of object, तो एरिया ऑफ इमेज क्या हो जाएगा, इमेज की जो एरिया होती है, इसकी जो साइड थी पहले ए थी, अब एम ए टाइम्स लेंथ बढ़ा है, तो एम ए मल्टीप्लाइड बाई पहले ब्रेड्थ बी था, अब वो एम बी टाइम्स हो गया, तो एम बी डिवाइड कर दूं यहाँ से area of image A multiplied by B, ठीक है ना। तो this is the areal magnification how जिसे मुझे अप्लाई करना। अब यहाँ से एम ए और मल्टीप्लाइड बाई एम बी की वैल्यू यहाँ पर एक केस में ए वन है और यहाँ से एम डैश ए और multiplied by M dash B की वैल्यू यहाँ ए टू है, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देखोगे तो पहला फर्स्ट टाइम मैग्निफिकेशन यहाँ M A multiplied by M B और area of object A B रहेगा, दैट इज यहाँ से A one upon A B, equation number first. दूसरे सेकेंड टाइम्स अगर देखोगे यहाँ पे तो यहाँ पे जो मैग्निफिकेशन एम टू है that is M dash A multiplied by M dash B और यहाँ से एम बी, ठीक है, दैट इज यहाँ से A two upon A B आ जाएगा, जो कि ये भी चेंज नहीं होगा। अब यहाँ से एक तुम्हें से स्टैंडर्ड यहाँ से स्टैंडर्ड रिजल्ट, एक रिजल्ट तुम्हें यहाँ से याद होना चाहिए, या तो पढ़े होगे नहीं तो समझ लो। अगर कोई लेंस है, लेंस है, ठीक है ना, अगर उसका यू वन है और यू टू है, दो अलग अलग पोजीशन है, बट भी इज सेम, ठीक है ना, मतलब सेम पोजीशन पे इमेज बनता है, तो उनके मैग्निफिकेशन का जो प्रोडक्ट है दोनों केस में वो वन के इक्वल आता है, ठीक है ना। ये एक अच्छा सा रिजल्ट है। अगर आपको नहीं आता है तो आप कमेंट करना, मैं इसका डेरिवेशन कभी बना दूंगा, बट अगर आप प्रॉब्लम समझ पाऊंगा तभी तो। तो फर्स्ट केस में इसका मतलब ये हुआ कि ए वन अपान ए बी का प्रोडक्ट मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से ए टू अपान ए बी का product that is equal to one. तो यहाँ से ए वन ए टू का जो प्रोडक्ट है वो ए बी के स्क्वायर आ जाएगा, मतलब ए बी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी A one A two under root. और ए बी क्या है यहाँ पर, what is this is A B, this is A B is the area of, area of object. तो एरिया ऑफ ऑब्जेक्ट, तो एरिया ऑफ ऑब्जेक्ट को मैं ए से ले लेता हूँ, तो A one A two under root. इसका मतलब ये हुआ फाइनली जो मुझे सोल्यूशन मिल जाएगा वो अपना सी ऑप्शन सही है। आई होप कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.